हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा तीन सामाजिक ज्ञान की वर्कशीट हल करेंगे, उपविषय राजघाट। तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। प्रश्न एक, सही शब्द का चयन करके खाली स्थान भरिए। यहाँ ब्रैकेट में कुछ शब्द दिए गए हैं, बापू या महात्मा जी, राजघाट, शुक्रवार, राष्ट्रीय गांधी संग्रहालय, मोहनदास करमचंद गांधी। हमें सही शब्द का चयन करके नीचे दिए गए खाली स्थान में भरना है। क करते हैं, महात्मा गांधी का पूरा नाम डैश है, तो यहाँ लिखेंगे मोहनदास करमचंद गांधी। ख, लोग प्यार से महात्मा गांधी को डैश कहकर पुकारते हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे बापू या महात्मा जी। ग, गांधी जी का दाह संस्कार डैश नाम की जगह पर किया गया, तो यहाँ पर हम लिखेंगे राजघाट। घ, गांधी जी की समाधि पर हर डैश की सुबह प्रार्थना सभा होती है, तो यहाँ लिखेंगे शुक्रवार। ड़, गांधी जी की समाधि के पास ही डैश है, तो यहाँ लिखेंगे राष्ट्रीय गांधी संग्रहालय। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, मिलान कीजिए। पहला राजघाट, तो राजघाट का मिलान करेंगे गांधी जी की समाधि से। दूसरा राष्ट्रीय गांधी संग्रहालय, तो इसका मिलान करेंगे गांधी जी का सामान से। तीसरा सत्य और अहिंसा, तो इसका मिलान करेंगे महात्मा गांधी से। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला, गांधी जी का चित्र आपने कहाँ-कहाँ देखा है? तो बच्चों, इसका उत्तर आप स्वयं लिखेंगे कि आपने गांधी जी का चित्र कहाँ-कहाँ देखा है। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ, गांधी जी का चित्र हमने किताबों में, नोटों पर, विद्यालय में, डाक टिकटों पर, सरकारी ऑफिस और सरकारी भवनों में देखा है। चलिए दूसरा प्रश्न करते हैं। गांधी जी की समाधि का चित्र देखकर उसके बारे में दो बातें बताइए। तो यहाँ लिखेंगे, पहला, गांधी जी की समाधि काले संगमरमर पत्थर से बनी है। दूसरा, इस समाधि पर हमेशा एक दीपक जलता रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न चार, चित्र पहचान कर नाम लिखिए। क, चित्र देखकर आप समझ ही गए होंगे। वेरी गुड, आपने सही कहा, यह चित्र राजघाट का है, तो यहाँ लिखेंगे राजघाट। यहाँ पर हम महात्मा गांधी की समाधि भी लिख सकते हैं। अगला चित्र देखते हैं।
ख चित्र, तो यहाँ लिखेंगे महात्मा गांधी जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीवन कौशल, मतदान एवं चुनाव। प्रश्न एक, भारत में मतदान करने की न्यूनतम आयु क्या है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, भारत में मतदान करने की न्यूनतम आयु 18 वर्ष है। प्रश्न दो, भारत में मतदान कौन कर सकता है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, भारत में मतदान वह व्यक्ति कर सकता है, पहला जो भारत का नागरिक हो, दूसरा जिसकी आयु 18 वर्ष या उससे अधिक हो, तीसरा जिसका नाम मतदाता सूची में हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। कोरोना जागरूकता अभियान। कोरोना से बचाव के लिए पहला, हमेशा फेस मास्क पहनें। दूसरा, हाथों को साबुन व पानी से बार-बार धोते रहें। तीसरा, भीड़ भाड़ वाली जगहों से बचें व सामाजिक दूरी बनाए रखें। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel Knowledge Kingdom. Thank you.